ले भाई, फिर आ लिया है चार्ट। Last exam Tricks में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि NTPC का जो कल आपने देखा होगा नोटिस आया था एक कि कल से एग्ज़ाम डेट और exam city पता चल जाएगी, तो उसके लेके उसको लेके एक मैंने एक वीडियो बनाया है भी कैसे अपन मतलब पता कर सकते हैं एग्ज़ाम डेट और exam city. जैसा कि सभी को पता है अट्ठाईस से दिसंबर से तेरह जनवरी तक चलेंगे और इसमें तेईस लाख के आसपास है बच्चों का बस एग्ज़ाम होगा। तो देखिए अपना किसी का आया या नहीं, कैसे पता करना है ये देखिए। सबसे पहले हम आरआरबी के मेन साइट पे जाएंगे। Connection time out, what happened, site थोड़ा लोड बांध रही है भाई। बहुत बच्चे अपने exam city और एग्ज़ाम डेट देखने के लिए इसके ऊपर लगे हुए हैं, तो थोड़ा साइट पे लोड आ गया है, आपको वेट करना पड़ेगा। ओ वाह, बन गई बात। अब क्या करना है ये देखिए, जैसे ये साइट आ गई, यहाँ पे क्लिक किया, दो तीन लाइनें दिख रही हैं इस पर। फिर नीचे जाना है अपने को, अदर आर आर बीज पे क्लिक करना है। ये आ गई other R R Bs, connection failed, फिर से वही प्रॉब्लम। दिक्कत कहाँ पे आ रही है? दिक्कत यहीं पे आ रही है कि बंदे बहुत लगे हुए हैं इस पे, तेईस लाख तो वो लगे हुए हैं जिनका एग्ज़ाम होने वाला है, और इसके अलावा एक पॉइंट बीस लाख, मतलब एक करोड़ बीस लाख लोगों का था ये NTPC वाला, तो सभी लगे हुए हैं। तो ऐसे मतलब साइट तो फिर हाँ आ गई। अब देखना कैसे है कि जैसे अलग-अलग ये जो चेन्नई से आया था सभी के पास, लेकिन जैसे किसी ने अहमदाबाद से लगा रखा है तो अहमदाबाद पे क्लिक कर दो, ये आ गया रेलवे भर्ती board Ahmedabad, railway requirement board Ahmedabad. ये देखो यहाँ पे अभी दिया, ये दे रखा है, click here to view and download your e call letter application mock test and help desk. यहाँ पे क्लिक कर दो भाई। अब आगे क्या करना है ये देखिए, सबसे पहले अपने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालने हैं, फिर डेट ऑफ बर्थ, मंथ और ईयर्स। जैसे ये देखिए यहाँ पे हम डालेंगे, ये हो गया date of month, date of birth. यहाँ पे डेट कितनी है, ज़ीरो पाँच पाँच लगा ये बात, ठीक है। मंथ हो गया यहाँ पे, ये हो गया आठवां, ये हो गया भाई उन उन्नीस सौ सत्ता बानवे तिरानवे, ये यहाँ पे किया लॉगिन। इनकरेक्ट, ओ इनकरेक्ट बता रखा है भाई। ये जिसने मेरे पास रजिस्ट्रेशन नंबर भेजे थे ना, उसने थोड़ा गलत भेज रखे हैं, तो आप इस हिसाब से अपने लगा के देख लेना। यहाँ पे exam city और जो डेट है वो आ चुके हैं, ठीक है। Thank you. और अपना चैनल है ना सब्सक्राइब कर देना भाई।
सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना और जुड़े रहना।
हाँ भाई, जो भी हो सके वो कर देना। हाँ सही बात।